नमो नारायण, जय महाकाल, जय मां बगलामुखी। देखिए आज का विषय है कि अगर आपको यह संकेत, सात संकेत मिलते हैं तो आपके ऊपर ईश्वरीय शक्ति का वास है, आपके घर में भी ईश्वरीय शक्ति है, आपके साथ भी ईश्वरीय शक्ति है। कैसे पहचाने इन संकेतों को, चलिए इस वीडियो के टॉपिक के माध्यम से एक एक करके मैं आपको समझाता हूं। और अगर आपके साथ भी ये होता है, ये हो रहा है, तो comment में जय माता दी, ओम नमः शिवाय, jai shree ram जरूर लिखें। चलिए, सबसे पहला जो सिद्धांत आएगा, जो आपको एक्सपीरियंस होगा, वो होगा कि आपकी नींद ब्रह्म मुहूर्त में खुलेगी, सुबह के समय, सुबह के समय खुलेगी। लेकिन याद रहे कि ब्रह्म मुहूर्त का सुबह का समय दो से तीन बजे का नहीं होता है। अगर दो से तीन बजे का है तो ये हाई टाइम है। आपको समझना चाहिए कि आपके घर में फिर निगेटिव एनर्जी है। आपकी जो नींद होती है वो हमेशा चार से पांच, साढ़े तीन बजे से लेकर पांच, साढ़े पांच बजे तक खुलेगी। ब्रह्म मुहूर्त है। भगवान चाहते हैं कि आप उनकी पूजा जैसे करते आए हैं वैसे ही करते रहें, आगे बढ़ते रहें, प्रभु आपके साथ हैं, ये संकेत है। दूसरी बात आती है कि अगर आपके घर में जो गाय अभी तक आती नहीं थी, कोई भी गाय आपके दरवाजे पर नहीं आती थी, लेकिन सडन में एकाएक कोई गाय आपके सामने आना चालू कर दे और आप उसे मार के भगा रहे हैं या डांट दे रहे हैं, ऐसा आपको नहीं करना है। उस गाय को आपको प्रेम पूर्वक एक रोटी नहीं बल्कि तीन चार रोटी खिलाइए, जब तक उसका पेट ना भर जाए, खिलाइए उसे। यह भगवान हो सकते हैं जो आपके सामने में साक्षात आ रहे हैं और आप पहचान नहीं पा रहे हैं। ठीक है, गरुड़ पुराण में ऐसी और भी कई बातें लिखी हैं जिससे यह साबित होता है कि ईश्वर की आपके ऊपर कृपा है। देखिए, सबसे पहले तो जब भी किसी के ऊपर ईश्वर का आशीर्वाद होता है, उसके घर में ईश्वर का वास होता है, तो ऐसा व्यक्ति सही और गलत को आसानी से समझ जाता है। उसके अंदर कहते हैं निर्णय लेने की क्षमता आ जाती है कि क्या चीज सही है, क्या चीज गलत है। ठीक है, अगर कोई व्यक्ति सपने में, जब भी सपना आता है ब्रह्म मुहूर्त खुलने से पहले, यानी ब्रह्म मुहूर्त में जब वो पूजा पाठ करना चाहता है, उसके पहले उसे सपना आ रहा है और सपने में वो मंदिरों को देख रहा है, ईश्वर को देख रहा है, देवी देवताओं को देख रहा है, शुभ स्थान को देख रहा है, कोई भी तीर्थ स्थान हो गया, कोई धाम हो गया, तो समझ लीजिए ईश्वर की दैवी शक्ति उसके घर में है और उसके ऊपर है। ठीक है, किसी भी इंसान की अगर शादी किसी अच्छे व्यक्ति से हो जाती है, अगर वो लेडीज है तो किसी मेल से हो जाती है अच्छा, और अगर मेल है तो फीमेल से हो जाती है, तो समझ लीजिए कि ईश्वर का आपके ऊपर हाथ है, आपके घर में साक्षात लक्ष्मी है, या फिर लक्ष्मी है तो साक्षात नारायण आपके साथ में है। क्योंकि आज के समय में कितना भी पैसा आप कमा लो, लेकिन अगर आपका दाम्पत्य जीवन खुशी नहीं है, पति पत्नी जो एक गाड़ी के दो पहलू हैं, दो पहिए हैं, पूरी गृहस्थी को चलाते हैं और लाइफ टाइम आपको जिंदगी निभानी है, और अगर इसी के साथ दोनों अच्छे हों और खुशनुमा माहौल हो तो समझ लीजिए ईश्वर की कृपा आपके ऊपर है। आजकल ज्यादातर 90% मामलों में यही दिक्कत है। तो अगर आपका ये खुशहाल जिंदगी है तो 10% लोगों में आप सौभाग्यशाली हैं। ठीक है। अब बात आती है कि कई ऐसे लोग होते हैं जो पढ़ाई कर लेते हैं बहुत सारी, किसी ने एमए कर डाला, पीएचडी कर डाली, एमफिल कर लिया, कोई इंजीनियरिंग करके बैठे, डॉक्टर करके बैठे हैं, लेकिन उस शिक्षा का फायदा नहीं उठा पा रहे हैं। यानी कर तो बहुत सारी डिग्री लेते हैं, पढ़ाई लेते हैं, फिर बात आती है कि सारी पढ़ाइयों को छोड़ के किसी और दूसरे काम धंधे में लग गए। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि उनके ऊपर नारायण की कृपा नहीं है। लेकिन अगर आप अपनी शिक्षा से, भले आपने छोटा सा केवल ट्वेल्व पास किया है और ट्वेल्व पास करने के बाद उसी शिक्षा के रूप में आगे बढ़ के अपना एम्पायर खड़ा करते हैं, तो फिर से आपको बधाई, आपके ऊपर ईश्वरीय शक्ति का वास है, भगवान बृहस्पति की आपके ऊपर कृपा है और साक्षात नारायण की आपके ऊपर कृपा है। अगली बात आती है कि जो भी इंसान जो भी इंसान अपने गुस्से पर काबू रख लेता है, ये छाट छठा देखिए है, आप जो भी इंसान अपने गुस्से पर काबू रख लेता है तो उसके बाद उसके ऊपर ईश्वर की कृपा हो जाती है, क्योंकि जो गुस्सा होता है वो मंगल का कारक होता है और मंगल के देवता हैं bajrangbali, यानी ऐसे इंसान पर hanuman जी की भी कृपा है। और गुस्से में हमेशा आपका नुकसान होता है। जब भी आपको गुस्सा आएगा तो या तो आप किसी को मारेंगे पीटेंगे, या फिर मुंह से गंदी कोई भी चीज निकालेंगे। अब जैसे गंदी चीज निकालेंगे तो भी आपके मित्रगण जो होंगे, अच्छा आपका कोई खास परिचित होगा, वो आपसे कट जाएगा, बोलेगा इसकी जबान तो बहुत कड़वी है। और इसी के साथ साथ अगर आपने ये गलती कहीं पर भी सड़क चलते किसी से की तो आपको इसका खामियाजा भी भुगतना पड़ सकता है, लड़ाई के रूप में, फिजिकल अटैक के रूप में और साथ ही साथ कोर्ट कचहरी के रूप में भी। तो ये भी एक अच्छी चीज है कि आपके ऊपर ईश्वरीय शक्ति का वास है कि आपको अपने गुस्से पर कंट्रोल है। सातवां पॉइंट, अगर कोई व्यक्ति बीमार रहता है, घर में बीमार रहता है, तो उसके सारे पैसे, उसकी सारी जमा पूंजी आसानी से पूरी एफडी आरडी जो भी उसने इकट्ठा की है सब उसी में चली जाती है हॉस्पिटल के बिल में। आप कितना भी पैसा कमा लो, जब एक बार हॉस्पिटल का जाने का बिल स्टार्ट होता है तो फिर वो पैसे निकलते जाते हैं घड़े में से। लेकिन अगर किसी के घर में कोई बीमारी नहीं रहता है, स्वस्थ रहता है, तो उससे बड़ा भाग्यशाली कोई नहीं है। अब आप सोचिए कि अभी का जो दौर गुजर के गया है कोरोना का, अगर उसी समय में कोई गरीब इंसान के घर में कोई बीमारी हो जाती तो वो कैसे हॉस्पिटल का बिल उठाता, कैसे उस खर्चे को वहन करता। लेकिन जो भी इंसान गरीब हो और उसके ऊपर कोई भी बीमारी नहीं आई, तो समझ लीजिए कि भगवान के ऊपर उसकी ऊपर साक्षात दृष्टि है, उसके घर में भगवान वास कर रहे हैं कि मैं इस पुत्र के साथ हूं, इस पुत्री के साथ हूं, क्योंकि अगर मैं इसके साथ नहीं रहूंगा, इसका कोई नहीं है, तो फिर ये इस लाइफ में जी नहीं पाएगा। ठीक है, तो ये सात जो चीजें होती हैं जो मैंने आपको बताई है, इसके साथ गाय का बताया और इसी के साथ ब्रह्म मुहूर्त का बताया, तो सात के साथ नौ चीजें मैंने आपको बताई हैं। और अब एक बोनस पॉइंट, ऐसे इंसान की बुद्धि बहुत प्रखर होती है और उनके अंदर वाक सिद्धि होती है, जो भी बोलते हैं वो सच होने लगता है। ऐसा इंसान दूर का आभास कर लेता है, कोई भी घटना होने वाली होगी भविष्य में उसके आगे चलचित्र जैसा चल जाएगा, उसे आभास हो जाएगा कि सही और गलत अब कुछ होने वाला है। तो ऐसे इंसान के घर में भगवान वास करते हैं, ऐसे इंसान के साथ भगवान रहते हैं, ऐसे इंसान के ऊपर दैवी कृपा रहती है। तो अगर आपके ऊपर भी ऐसी देवी कृपा है तो मैंने जैसा कहा था आप comment करें और साथ ही साथ ब्रह्म मुहूर्त में जरूर पूजा पाठ करें और साथ ही साथ अपने घर पे आए हुए किसी भी याचक भिक्षु को खाना जरूर खिलाएं। तो आशा करता हूं आपको मेरा ये टॉपिक आज का अच्छा लगा होगा। मेरे चैनल पे अगर आप नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें और बेल आइकन बटन को भी जरूर दबाएं ताकि नेक्स्ट वीडियो आपको मिलती रहे। आप सभी लोगों का कल्याण हो, सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो और आप लोगों की गरीबी हट जाए, निर्धनता हट जाए, सारे कर्जे आपके खत्म हो जाए। मैं अपने इष्ट नारायण से यही प्रार्थना करता हूं। नमो नारायण, जय महाकाल, जय मां बगलामुखी।